Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं biharspecialeducationteacher recruitment 2023 के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि काफ़ी लंबे समय से बिहार में Special Education Teacher की रिक्रूटमेंट का प्रोसेस चल रहा था, तो अब फाइनली बिहार ने Special Education Teacher के लिए जो पात्रता परीक्षा है उसके फॉर्म निकाल दिए हैं और फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज हम यहाँ पे यही बात करने वाले हैं कि जो बिहार में वैकेंसीज आई हैं, जो कि पीआरटी में साढ़े पाँच हज़ार के लगभग हैं और टीजीटी में सत्रह सौ पैंतालीस के लगभग हैं, तो उनमें से किस डिसेबिलिटी की कितनी Post है, क्योंकि वहाँ पे डिसेबिलिटी वाइज Post आई है। तो जैसे स्टूडेंट है वहाँ पे जिस डिसेबिलिटी के, उनके रेशियो के बेस पे ही वहाँ पे पोस्टें सैंक्शन की गई है। तो चलिए देखते हैं कि किस डिसेबिलिटी में कितनी Post है और आपने जिस डिसेबिलिटी में डिप्लोमा या डिग्री किया है तो आपके Specialization में कितनी Post आने वाली है। तो चलिए देखते हैं। जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये हमने इनका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वहीं से लिया है। इसमें बताया गया कि Special Education, जो specialeducators required disability wise, तो यहाँ पे इन्होंने ये बताया कि जो रिक्वायर्ड है specialeducator वो कौन-कौन सी डिसेबिलिटी में कितने हैं। और ये जो डाटा लिया है इन्होंने, ये बेस्ड ऑन यूडाइज है जो 2020-21 में फिल किया गया था। तो यूडाइज आप समझ, समझते होंगे कि यूडाइज पे जो डाटा फिल किया जाता है स्टूडेंट्स का, तो वहाँ से ये डाटा उठाया कि डिसेबल्ड बच्चे कितने हैं और उस उनके बेस पे फिर यहाँ पे Post सैंक्शन की गई है। तो जैसा कि आप देख रहे हो कि यहाँ पे इन्होंने बताया, पहले डिसेबिलिटी मेंशन की है, फिर क्लास मेंशन की है, और जो क्लास नाइन्थ टू ट्वेल्थ दिखाया इन्होंने तो 270 Post वो जो कि निकल भी चुकी हैं, उनका आने वाले कुछ ही समय में पेपर होने वाला है, आप सभी जानते भी हैं। तो कुछ समय पहले ही इनका एडवर्टीजमेंट निकल चुका था। और अब जो सेकंड एडवर्टीजमेंट आया है क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ और क्लास सिक्स टू एट्थ का, तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे पचपन सौ चौंतीस Post हैं जो कि क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ में है और सत्रह सौ पैंतालीस है क्लास सिक्स टू एट्थ में। तो इन दोनों के ऊपर अब नोटिफिकेशन आया है जो कि पात्रता परीक्षा के लिए है, और पात्रता परीक्षा के बाद फाइनल नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगा बहुत जल्द, क्योंकि बिहार में जो भर्ती का प्रोसेस चला हुआ है एक के बाद एक लगातार भर्ती आ रही है, तो इसमें भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। फॉर्म फिल करवाते ही आपका पेपर ले लिया जाएगा और पेपर होते ही रिजल्ट डिक्लेयर करते ही फिर आपके आगे का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा।
तो चलिए देखते हैं कि सबसे पहले इन्होंने बताया कि सीपी सेरेब्रल पल्सी के बारे में बताया कि वहाँ पे कितनी Post है। क्लास जो फर्स्ट टू फिफ्थ है दो सौ पचासी Post है और क्लास सिक्स टू एट तिरासी Post है। उसके बाद ब्लाइंडनेस की Post है, प्राइमरी की है पाँच सौ अठावन और टीजीटी की है दो सौ ग्यारह। एच आई की Post है क्लास जो प्राइमरी की हैं तो नौ सौ अट्ठासी Post हैं और टीजीटी की तीन सौ सत्रह Post हैं। लो विजन की हैं, पीआरटी की हैं नौ सौ इकतीस Post और टीजीटी की हैं तीन सौ सैंतालीस Post. Speech and language disability की हैं तेरह सौ सत्तर Post जो कि पीआरटी लेवल प्राइमरी लेवल की हैं और तीन सौ चालीस टीजीटी लेवल की हैं। आईडी की हैं पाँच सौ चौवालीस Post प्राइमरी की हैं और टीजीटी की दो सौ एक Post है। एएसडी की बानवे Post हैं प्राइमरी लेवल की और उनतीस Post हैं टीजीटी लेवल की। एसएलडी की हैं चार सौ अठहत्तर Post है प्राइमरी लेवल की और एक सौ बीस Post हैं टीजीटी लेवल की। मल्टीपल डिसेबिलिटी की दो सौ अट्ठासी Post हैं प्राइमरी लेवल की और सतानवे Post है टीजीटी लेवल की। तो आप देख सकते हो इस आधार पे इनका टोटल बनता है प्राइमरी लेवल पे पचपन सौ चौंतीस और टीजीटी लेवल पे सत्रह सौ पैंतालीस। तो ऐसे total seven two seven nine post आने वाली है जो कि क्लास फर्स्ट टू एट्थ आने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर हम सबसे ज़्यादा Post देखें प्राइमरी लेवल पे तो स्पीच एंड लैंग्वेज डिसेबिलिटी में है जो कि तेरह सौ सत्तर Post है। और अगर हम टीजीटी लेवल पे देखें तो तेरह सौ सैंतालीस Post है लो विजन की। तो आप देख सकते हो कि कितनी बम्पर वैकेंसी आने वाली है और आने वाली क्या आ गई है। अभी पात्रता परीक्षा होगी इनके ऊपर और पात्रता परीक्षा के बाद फिर आपका स्क्रीनिंग होगा और उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद बहुत जल्द आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। एक के बाद एक फटाफट प्रोसेस चल रहा है और बिहार ऐसा स्टेट है जिसमें इतनी वैकेंसीज निकली है Special Educator की, क्योंकि अभी तक हमें दूसरे किसी भी स्टेट में इतनी वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। और बाकी स्टेट में तो एडवर्टीजमेंट तक अभी नहीं निकले हैं, Post सैंक्शन नहीं हुई है, पर बिहार एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पे Post सैंक्शन होके और अब परमानेंट वैकेंसीज का नोटिफिकेशन भी आ चुका है। और अब पात्रता परीक्षा आप सभी फिल कर लीजिए। और आज हम दो वीडियो और बनाएंगे बिहार के ऊपर। एक में हम बताएंगे कि जो सीटेट है, जिन्होंने सीटेट क्वालिफाई किया है, क्या वो एलिजिबल होंगे या वहाँ पे जो ये पात्रता परीक्षा हो रही है सिर्फ इन्हीं को एलिजिबल किया जाएगा। और दूसरे वीडियो में हम बताएंगे कि फॉर्म कैसे फिल करना है वहाँ आपको। तो दो वीडियो और आ जाने वाले हैं हमारे, तो कोशिश रहेगी कि दोनों वीडियो आज ही बना के हम डाल दें और आप सभी ताकि मदद हो सके। और।
क्योंकि जो इन साथियों ने सी टेट किया हुआ है तो उनको ये कन्फ्यूज़न है कि सी टेट वालों को एलिजिबल किया जाएगा या नहीं, तो उनका कन्फ्यूज़न भी दूर किया जाएगा। और साथ ही साथ जिन साथियों को फॉर्म फिल करने में दिक्कत आ रही है तो उनके लिए हम एक वीडियो बनाएंगे कि फ़ोन फॉर्म कैसे आप फिल कर सकते हैं। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा वीडियो को शेयर करोगे, लाइक करोगे, तो हमें उतना ही मोटिवेशन मिलेगा और फिर हम उसी लेवल पे आपके लिए काम करेंगे। ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.